Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update.
नमस्कार साथियों, स्वागत करता हूं सबका इस यूट्यूब चैनल पर जिसका नाम है स्टडी विद PN LODHA। मित्रों, इस वीडियो को शुरू करने से पहले एक महत्वपूर्ण सूचना आपको देना चाहूँगा। रीट भर्ती से संबंधित कल मैंने एक वीडियो डाला था कि आपके फरवरी में एग्जाम नहीं होगा, मार्च में ही आपका एग्जाम होगा। लेकिन साथियों, उसमें कुछ संशोधन करते हुए मैंने एक वीडियो डाला है जिसमें आपको अच्छी तरह से बताया है कि उस वीडियो में क्या मिस्टेक रह गई थी मुझसे, वो मैंने आपको अच्छी तरह से बताया था। तो बिल्कुल कुछ ही समय में, मतलब लगभग पाँच या दस दिन के अंदर अंदर आपके विज्ञप्ति आ जाएगी साथियों, और आपके वही फरवरी में एग्जाम होने की हंड्रेड वन परसेंट संभावना है मित्रों। चलिए शुरू करते हैं पर्यावरण अध्ययन मॉडल पेपर पाँच लेवल एक के लिए शानदार तीस क्वेश्चन आपको देखने को मिलेंगे। इकतीस हज़ार पदों की ये भर्ती है साथियों, तो बिल्कुल कोई बहाना नहीं होना चाहिए, पूरे के पूरे तीस क्वेश्चन आप जरूर करें। शुरू करते हैं इस वीडियो को साथियों, पूरे तीस ही क्वेश्चन देखना, मजा आएगा मित्रों। प्रश्न एक है, एकल परिवार का सबसे बड़ा दोष है। एकल परिवार जिसमें माता पिता और उनकी अविवाहित संतान होती है उसको क्या कहते हैं? एकल परिवार। तो इसका सबसे बड़ा दोष क्या है? विकल्प एक है, बच्चे स्वावलंबी नहीं बन पाते हैं, बच्चे एकांकी तथा अंतर्मुखी हो सकते हैं, बच्चे अच्छी शिक्षा ग्रहण नहीं कर सक पाते हैं और बच्चे बचपन से वंचित हो जाते हैं। तो मित्रों देखिए, अच्छी शिक्षा उनको मिलेगी क्योंकि एकल परिवार है तो कम बच्चे रहेंगे वहां पर, तो ये गलत है। बच्चे स्वावलंबी बनेंगे क्योंकि माता-पिता काम पर जा सकते हैं, लेकिन बच्चों में एकांकी तथा अंतर्मुखी का जो एक तरह से गुण या लक्षण है वो यहाँ पर प्रकट होता है। एकांकी हो जाते हैं, अंतर्मुखी हो जाते हैं साथियों, ये एकल परिवार का सबसे बड़ा दोष माना जाता है। तो मित्रों यहाँ पर आपका दूसरा विकल्प सही है प्रश्न संख्या एक में। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। आपके दूसरा क्वेश्चन है, बाल विवाह को समाप्त करने का सर्वाधिक उपयुक्त उपाय है। शिक्षा का व्यापक प्रसार, आर्थिक सहायता करना, रोजगार के अवसरों में वृद्धि और बाल विवाह निरोध कानूनों का निर्माण। तो साथियों प्रश्न क्या पूछा है, बाल विवाह को समाप्त मतलब 18 और 21 वर्ष की जो आयु है, लड़की की 18 और लड़के की 21 वर्ष की, इससे पहले जो विवाह होते हैं वही क्या है, बाल विवाह कहलाते हैं। तो इसको समाप्त करने का सबसे बेस्ट तरीका होता है साथियों आपका यहाँ पर प्रथम विकल्प सही है, शिक्षा का व्यापक प्रसार। यदि आप शिक्षा का व्यापक प्रसार करते हो तो ऑटोमेटिक बाल विवाह होना बंद हो जाएंगे साथियों। ये बेस्ट आंसर रहेगा, प्रथम विकल्प ही इसमें सही आंसर है, क्योंकि शिक्षा के माध्यम से व्यक्ति के आर्थिक सहायता भी हो जाएगी, बाल विवाह के कानूनों का भी वो एक तरह से सम्मान करेगा, रोजगार के अवसरों में वृद्धि हो जाएगी। तो इसलिए प्रथम ही विकल्प यहाँ सही रहेगा प्रश्न संख्या दो में। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर मित्रों। प्रश्न नंबर तीन है, भारत में अधिकांश आवास किस आकृति में पाए जाते हैं? त्रिभुजाकार, वृत्ताकार, आयताकार और शंक्वाकार। तो सबसे ज्यादा आवास मतलब जहां पर हम रहते हैं, जो हमारा मकान घर होता है, तो सबसे ज्यादा भारत में आपके आयताकार आकृति के आवास पाए जाते हैं। आयताकार मतलब इस प्रकार के, ये इस प्रकार के चौड़े तो कम और लंबे ज्यादा होते हैं साथियों। तीसरा विकल्प सही है, सबसे ज्यादा इसी प्रकार के मकान आपके होते हैं साथियों। नेक्स्ट प्रश्न नंबर चार पे चलते हैं, यहाँ तीसरा विकल्प सही है मित्रों। आपका चौथा क्वेश्चन है, निम्न में से कौन से पौधे मरुस्थल में नहीं पाए जाते हैं? नागफनी, खेजड़ी, केक्टस और सिंगाड़ा। तो साथियों आपके नागफनी, खेजड़ी, केक्टस ये तीनों तो मरुस्थल में पाए जाते हैं, लेकिन जो सिंघाड़ा ये तो पानी में उगता है साथियों, इसलिए ये मरुस्थल में नहीं पाया जाता है। तो यहाँ पर आपका चौथा विकल्प सही है साथियों प्रश्न संख्या चार में। बढ़ते हैं मित्रों अगले प्रश्न की ओर। आपके पांचवा क्वेश्चन है, पशु आधारित उद्योग नहीं है। दुग्ध पाउडर, मोजड़िया व फर्श, लकड़ी के खिलौने और घी एवं क्रीम। तो घी एवं क्रीम किससे बनती है? दूध से। दूध कौन देते हैं? पशु देते हैं, तो पशु आधारित है। दुग्ध पाउडर भी पशु आधारित है, मोजड़िया व पर्स भी पशु आधारित है, लेकिन साथियों लकड़ी के जो खिलौने हैं ये पशु आधारित नहीं है, बल्कि ये वन संपदा आधारित उद्योग है। तो यहाँ पर आपका तीसरा विकल्प सही है साथियों प्रश्न संख्या पांच में। बढ़ते हैं प्रश्न संख्या छह की ओर। राजस्थान का राज्य पशु क्या है? ऊंट, चिंकारा, चिंकारा व ऊंट और हाथी। तो साथियों राजस्थान का राज्य पक्षी जो पशु है वो पहले ऊंट था और चिंकारा को भी राज्य पशु का दर्जा दिया गया है, इसलिए यहाँ पर आपका तीसरा विकल्प सही है। चिंकारा व ऊंट दोनों को ही राज्य पशु के अंतर्गत सम्मिलित किया जाता है। तीसरा विकल्प सही रहेगा साथियों प्रश्न संख्या छह में। मित्रों आपके प्रश्न संख्या सात आता है, हड्डियों के समुचित विकास के लिए उपयोगी विटामिन है। कि भाई जो हमारी हड्डियां हैं इसका इनका समुचित विकास हो, इसके लिए कौन से विटामिन का ज़्यादा प्रयोग करना चाहिए? Vitamin A, vitamin B, vitamin C और विटामिन डी। तो साथियों हड्डियों के विकास के लिए आपको विटामिन डी का सबसे ज़्यादा प्रयोग करना चाहिए साथियों। तो आपका चौथा विकल्प सही है यहाँ पर प्रश्न संख्या सात में।
मित्रों, अगला क्वेश्चन देखेंगे, आपके आठवां क्वेश्चन है, निम्न में से ऊर्जा का नवीकरणीय संसाधन है। तो मैं आपको बता दूं, नवीकरणीय संसाधन का मतलब होता है जिसका प्रयोग एक बार पर, करने के बाद भी वो चीज़ समाप्त न हो और उसका आप दोबारा प्रयोग कर सको, तो वो कहलाता है नवीकरणीय संसाधन। कोयला, सौर ऊर्जा, डीजल और गैस। तो साथियों, गैस का एक आपने एक बार प्रयोग कर लिया, फिर नई गैस आपको भरवानी पड़ती है, तो ये तो गलत है। डीजल का भी एक ही बार प्रयोग होता है, कोयले का भी एक ही बार प्रयोग होता है, लेकिन जो सौर ऊर्जा है इसका आप कई बार प्रयोग कर सकते हो, तो ये एक नवीकरणीय संसाधन के अंतर्गत आ जाता है। तो मित्रों, यहाँ पर आपका दूसरा विकल्प सही रहेगा प्रश्न संख्या आठ में। चलिए आगे बढ़ते हैं, आपके नौवां क्वेश्चन है साथियों, नौवें क्वेश्चन को अच्छी तरह से देखिएगा। हिंदू उत्तराधिकार अधिनियम उन्नीस सौ छप्पन में किए गए प्रावधानों के अनुसार सत्य कथन है। सत्य कथन कौन सा है, किसके अनुसार? हिंदू अधिकार हिंदू उत्तराधिकार अधिनियम उन्नीस सौ छप्पन। विकल्प एक है, संतान रहित दंपत्ति की मृत्यु पर उसकी संपत्ति पर सरकार का अधिकार रहेगा, तो ये तो पहले के राजा महाराजा करते थे, तो ये तो गलत है। पैतृक संपत्ति में महिलाओं को भी पुरुष के समान अधिकार होगा, ये बिल्कुल मुझे सही बात लग रही है। किसी पिता द्वारा अर्जित संपत्ति में से पुत्र को उत्तराधिकारी से वंचित नहीं किया जा सकता, कर सकता है, जिसकी संपत्ति है वो चाहे तो दान भी दे सकता है। पैतृक संपत्ति में पिता अपने पुत्र को उत्तराधिकारी से वंचित कर सकता है, बिल्कुल यहाँ पर ये जो सत्य कथन है साथियों वो रहेगा आपका, यहाँ पर जो दूसरा विकल्प है वो सही है कि पैतृक संपत्ति में महिलाओं को भी पुरुष के समान अधिकार होते हैं। जैसे एक घर में एक लड़का है एक लड़की है, तो यहाँ पर दोनों को ही बराबर जायदाद मिलती है साथियों। वो अलग बात है कि जो लड़कियाँ होती है वो ससुराल जाने के बाद अपने जो भाई है उसके नाम ही जायदाद कर सकती है। प्रश्न है दस की ओर बढ़ते हैं साथियों। दसवां क्वेश्चन क्या है? जिला उपभोक्ता मंच के निर्णय की राज्य आयोग में अपील कितने दिनों के अंदर की जा सकती है? तीस दिन, साठ दिन, नब्बे दिन और एक सौ बीस दिन। तो साथियों देखिए, जिला उपभोक्ता मंच के निर्णय के विरुद्ध कि आपने किसी चीज को जिला उपभोक्ता मंच में दायर किया, कोई शिकायत है आपको, आप एक उपभोक्ता हो और आपको लगता है कि यार जिला उपभोक्ता मंच ने गलत निर्णय दिया है, तो उसके खिलाफ आप राज्य आयोग में कितने दिनों में अपील कर सकते हो? मित्रों आप तीस दिनों के अंदर अंदर आपको अपील करना ही होगा। तीस दिन से ज़्यादा हो जाता है तो आपकी अपील एक्सेप्ट वहाँ पर नहीं की जाती है। साथियों यहाँ पर प्रथम विकल्प सही है दसवें क्वेश्चन में। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। ग्यारहवां क्वेश्चन है साथियों, राजस्थान का प्रथम शिल्प ग्राम कहाँ स्थापित किया गया है? जयपुर, उदयपुर, भीलवाड़ा और नागौर। साथियों राजस्थान का पहला जो शिल्प ग्राम है वो आपके राजस्थान के उदयपुर जिले में स्थापित किया गया है। दूसरा विकल्प सही है साथियों प्रश्न संख्या ग्यारह में। प्रश्न है बारह देखेंगे, बारहवां क्वेश्चन है, बच्चों को नशाखोरी जैसी सामाजिक बुराइयों से बचने हेतु आवश्यक है। उन्हें खर्चे के लिए अधिक पैसे नहीं दी जा, दिए जावे, उनकी संगति पर कड़ी नज़र रखे जावे, उन्हें कठोर अनुशासन में रखा जावे और उन्हें निरंतर उचित मार्गदर्शन दिया जाए। देखिए, कोई बच्चा है जिसके अंदर सामाजिक बुराई है कोई से भी, तो उसको दूर करने के लिए ज़रूरी होती है कि उन्हें निरंतर मार्गदर्शन दिया जाए। जो मार्गदर्शन उनको देना है, जो चीज़ें उनके लिए बेटर रहती है, वो मार्गदर्शन निरंतर उन्हें देते रहना चाहिए साथियों, ताकि उनमें सामाजिक बुराइयों का विकास नहीं हो। चौथा विकल्प आपका यह सही है प्रश्न संख्या बारहवें में। मित्रों, अगला क्वेश्चन देखेंगे। देखिए, आपके प्रश्न नंबर तेरह है, राजस्थान का कौन सा कस्बा अपने दरियों के लिए विख्यात है? मतलब दरिया कहाँ की प्रसिद्ध है साथियों राजस्थान में? लवाण, टोंक, नागौर और जैसलमेर। तो साथियों प्रश्न संख्या तेरह में सही आंसर है राजस्थान का जो लवाण कस्बा है, लवाण कस्बे का नाम है ये, ये दरियों के लिए प्रसिद्ध माना जाता है साथियों। किसके लिए? दरियों के लिए। लवाण एक कस्बे का नाम है। प्रथम विकल्प यहाँ पर आपका सही आंसर रहेगा साथियों प्रश्न संख्या तेरह में। नेक्स्ट प्रश्न चौदह है, राजस्थान में नशा मुक्ति आंदोलन में महत्वपूर्ण कार्य करने वाले समाजसेवी है नारायण सिंह माणकलाव, खिल्लीमल जैन, गुमानमल लोढ़ा और नरेंद्र सिंह। तो देखिए राजस्थान में नशा मुक्ति आंदोलन में महत्वपूर्ण कार्य करने वाले समाज सेवी का अगर हम बात करें तो वो है नारायण सिंह माणक लाव। प्रथम विकल्प यहाँ पर सही है साथियों प्रश्न संख्या चौदह में। नेक्स्ट पंद्रवा क्वेश्चन देखेंगे, लाल रुधिर कणिकाओं का जीवन काल कितने दिन का होता है? दस दिन, साठ दिन, एक सौ बीस दिन और तीन सौ पैंसठ दिन। तो साथियों लाल रुधिर कणिकाएं जिसको आरबीसी के नाम से जाना जाता है, रेड ब्लड सेल्स, इनकी जो अवधि है जीवन काल की वो होती है एक सौ बीस दिन। कितने दिन? एक सौ बीस दिन तक ये जीवित रहती है साथियों। तीसरा विकल्प आपका यहाँ पर सही है प्रश्न संख्या पंद्रह में। नेक्स्ट सोलवा क्वेश्चन देखेंगे, प्राकृतिक गैस का मुख्य घटक है। प्राकृतिक गैस का मतलब क्या होता है साथियों? देखिए एक होती है आपके सीएनजी और एक होती है आपके एलपीजी, दोनों अलग-अलग गैसें हैं। तो यहाँ पर प्राकृतिक गैस का मुख्य घटक आपसे पूछा है, संपीड़ित प्राकृतिक गैस। देखिए एलपीजी लिक्विड पेट्रोलियम गैस जिसको कहते हैं, इसके मुख्य घटक कौन सा है? तो साथियों लिक्विड पेट्रोलियम गैस या प्राकृतिक गैस का मुख्य घटक होता है मीथेन। कौन होता है? मीथेन होता है। प्रथम विकल्प यहाँ पर आपका सही है साथियों सोलहवें क्वेश्चन में।
नेक्स्ट सत्रहवां क्वेश्चन देखेंगे मित्रों, प्रकाश की सर्वाधिक चाल कहाँ होती है? सर्वाधिक चाल की आपसे पूछ रहा है, जल में, निर्वात में, कांच में और उक्त में से कोई नहीं। तो साथियों सबसे ज्यादा चाल मतलब सबसे तीव्र गति से प्रकाश किसमें आवागमन करता है साथियों? प्रश्न संख्या सत्रह में आपका सही आंसर है निर्वात। प्रकाश की सर्वाधिक चाल आपके निर्वात में होती है। दूसरा विकल्प सही है साथियों। निर्वात का मतलब होता है वायु रहित स्थान। क्या होता है? वायु रहित स्थान निर्वात कहलाता है। प्रश्न अठारह देखेंगे साथियों, अठारहवां क्वेश्चन है, राजस्थान के किस जिले में बड़ी संख्या में पवन ऊर्जा संयंत्र स्थापित किए गए हैं? जैसलमेर, बाड़मेर, बीकानेर और जयपुर। तो साथियों बड़ी संख्या में पवन ऊर्जा संयंत्र कहाँ स्थापित किए गए हैं? राइट आंसर है जैसलमेर जिले में। राजस्थान का जो जैसलमेर जिला है यहाँ पर बड़ी संख्या में पवन ऊर्जा संयंत्र स्थापित किए गए हैं, क्योंकि ये पूर्ण रूप से रेगिस्तानी इलाका है साथियों, और यहाँ पर आंधियाँ बहुत चलती है, जिसके परिणाम स्वरूप पवन ऊर्जा का उत्पादन अच्छा खासा हो जाता है। प्रश्न उन्नीस देखेंगे मित्रों, उन्नीसवां क्वेश्चन है, राजस्थान में वृहत स्तर के पर राजस्थान में वृहत स्तर पर डेयरी व्यवसाय किस प्रारूप में संचालित है? एकांकी स्वामित्व, सहकारिता, कंपनी प्रारूप और साझेदार। साथियों जो राजस्थान में वृहत स्तर पर डेयरी व्यवसाय है ये सहकारिता पर संचालित है। किस पर संचालित है साथियों? सहकारिता पर यह संचालित है। एक सब के लिए, सब एक के लिए। प्रश्न बीसवां आता है मित्रों, बीसवां क्वेश्चन क्या है? रामगढ़ गैस विद्युत परियोजना राजस्थान के किस जिले में है? बाड़मेर, जयपुर, जैसलमेर और बीकानेर। तो साथियों राइट आंसर बताइए, रामगढ़ गैस विद्युत परियोजना राजस्थान के कौन से जिले में है साथियों? मित्रों देखिए, रामगढ़ जो गैस विद्युत परियोजना है ये राजस्थान के जैसलमेर जिले में है। कौन से जिले में है? जैसलमेर जिले में। तो यहाँ पर आपका तीसरा विकल्प सही है साथियों बीसवें प्रश्न में। चलिए देखते हैं प्रश्न नंबर 21 को, आंत्र शोध या टाइफाइड का कारण क्या है? दूषित भोजन, वंशानुगतता, संक्रमण और इनमें से कोई नहीं। तो साथियों कभी भी टाइफाइड संक्रमण से नहीं फैलता है, तो तीसरा और चौथा विकल्प गलत। देखिए आंत्र शोध या टाइफाइड का मुख्य कारण होता है दूषित भोजन करना। क्या होता है साथियों? दूषित भोजन करना। प्रथम विकल्प यहाँ पर आपका सही है साथियों प्रश्न संख्या 21 में। चलिए देखते हैं प्रश्न संख्या 22। बाईसवां क्वेश्चन आपके हैं साथियों, भारत के उत्तरी पूर्वी भागों में अधिकांश घरों की छतों का आकार कैसा होता है?
आयताकार, बेलनाकार, शंक्वाकार और गोलाकार। देखिए अगर डायरेक्टली क्वेश्चन अगर पूछा जाता है कि भारत के अधिकांश घरों की छतों का आकार कैसा होता है तो फिर वो अलग है। लेकिन उत्तर पूर्वी भागों की अगर बात करें तो उत्तर पूर्वी जो भाग है यहाँ पर घरों की छतों का आकार अधिकतर शंकुआकार होता है साथियों। इस प्रकार का कैसा होता है? इस प्रकार का उनका घर का आकार होता है साथियों। तो यहाँ पर आपका तीसरा विकल्प सही है, शंकुआकार। नेक्स्ट प्रश्न नंबर तेईस देखेंगे। राज्य में राजस्थान में पाया जाने वाला सर्वव्यापी खनिज है, मतलब वह खनिज जो संपूर्ण राजस्थान में पाया जाता है, तांबा, सीसा, चूना व पत्थर और टंगस्टन। तो साथियों राजस्थान में सर्वाधिक चूना व पत्थर नामक खनिज पाए जाते हैं जो हर जगह उपलब्ध हो जाते हैं, तो इसलिए तीसरा विकल्प ही सही रहेगा प्रश्न संख्या 23 में। नेक्स्ट चौबीसवां क्वेश्चन देखेंगे साथियों, सूर्य में ऊर्जा का निर्माण होता है नाभिकीय संलयन द्वारा, नाभिकीय विखंडन द्वारा, रेडियो सक्रियता द्वारा और उक्त सभी। तो साथियों सूर्य में जो ऊर्जा का निर्माण है, जिसमें असीम ऊर्जा है, अनंत ऊर्जा है, इसका निर्माण नाभिकीय संलयन के कारण होता है। किसके कारण होता है साथियों? नाभिकीय संलयन द्वारा। प्रथम विकल्प यहाँ पर सही है साथियों प्रश्न संख्या 24 में। चलिए अगला क्वेश्चन देखेंगे, प्रश्न नंबर 25, निम्न में से कौन सी गैस एलपीजी का घटक नहीं है? एलपीजी का मतलब होता है liquid petroleum gas, ethane, ethyl, propane, butane और मीथेन। तो साथियों एलपीजी का कौन सा घटक नहीं है? मित्रों देखिए एलपीजी में मीथेन नहीं होता है। क्या नहीं होता है? मीथेन नहीं होता है। चौथा विकल्प यहाँ पर आपका सही रहेगा साथियों प्रश्न संख्या 25 में। नेक्स्ट छब्बीसवां क्वेश्चन देखेंगे, परियोजना विधि का चरम सोपान है परिस्थिति बनाना, परियोजना का चुनाव करना, उद्देश्यों का निर्धारण करना, परियोजना को लिखना। तो साथियों परिस्थिति बनाना, परियोजना का चुनाव करना, उद्देश्यों का निर्धारण करना, ये तो आपके परियोजना विधि के अंतर्गत आते हैं। लेकिन चरम सोपान, चरम सोपान का मतलब होता है अंतिम सोपान, जो कि है परियोजना को लिखना, कि आखिर हमने क्या-क्या चीज़ें की है, क्या-क्या चीज़ें सीखी है, ये सबसे अंत में लिखा जाता है। नेक्स्ट सत्ताईसवां क्वेश्चन देखेंगे मित्रों, बालक के विषयगत कौशल का मापन निम्न में से किसके द्वारा किया जाता है? ब्लूप्रिंट, निष्पत्ति परीक्षण, निदानात्मक परीक्षण और उपचारात्मक परीक्षण। देखिए विषयगत कौशल का मापन के लिए तो आपको निष्पत्ति परीक्षण किया, करना पड़ेगा कि बालक ने कितना सीखा है, कौन सी चीज़ों को वो सीख नहीं पाया है, क्या-क्या परिवर्तन नहीं हो पाए हैं, ये सभी चीज़ें साथियों निष्पत्ति परीक्षण के अंतर्गत आ जाती है। नेक्स्ट अट्ठाईसवां क्वेश्चन देखेंगे, सबसे बड़ा जीवित स्तनपायी है? जिराफ, सफेद हाथी, गेंडा और नील, नीली व्हेल। तो साथियों जो व्हेल मछली है ये सबसे बड़ी स्तनपायी जंतु है साथियों। चौथा विकल्प ही आपका यहाँ पर 28 में सही रहेगा। और साथियों आज का सेकंड लास्ट क्वेश्चन देखते हैं, पर्यावरण अध्ययन की किस विधि में छात्र प्रत्यक्ष अनुभव द्वारा सीखता है? व्याख्यान, पाठ्य पुस्तक, भ्रमण और सभी। देखिए प्रत्यक्ष अनुभव बालक को होता है भ्रमण के माध्यम से। किसके माध्यम से होता है साथियों? भ्रमण के माध्यम से बालक को प्रत्यक्ष अनुभव प्राप्त होता है। तो यहाँ पर आपका तीसरा विकल्प सही है साथियों उनतीसवें क्वेश्चन में। और आज का अंतिम और तीसवा क्वेश्चन देखेंगे, लेकिन वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक शेयर करना नहीं भूले और चैनल को आप सब्सक्राइब जरूर करें साथियों। देखिए तीसवा क्वेश्चन है, हथकरघा व पावरलूम के वस्त्रों का निर्माण होता है रेशम से, नायलॉन से, कपास से और उपरोक्त सभी से। तो साथियों जो हथकरघा और पावर लूम के जो वस्त्र है मित्रों, इनका निर्माण कपास से होता है। किससे होता है? कपास से। तीसरा विकल्प सही है साथियों प्रश्न संख्या 30 में। तो ये आज के 30 क्वेश्चन थे, कमेंट करके जरूर जाए कितने क्वेश्चन आपके सही हुए साथियों। मिलते हैं बहुत ही जल्द अगले वीडियो में। सभी का साधुवाद, बहुत बहुत धन्यवाद साथियों।